आप अपने स्क्रीन पे जो पिक्चर देख रहे हैं, ये पिक्चर आज की नहीं है, ये पिक्चर है लगभग आज से 50 साल पहले की स्टॉकहोम कॉन्फ्रेंस की, जो कि हुआ था 1972 में। और आपको जानकर ये बहुत खुशी होगी कि इस कॉन्फ्रेंस में कहीं ना कहीं हमारी जो लेट प्राइम मिनिस्टर हैं, थी कहिए इंदिरा गांधी, वो थी और इसको उन्होंने अटेंड किया था इंडिया की तरफ से 1972 में। इस कॉन्फ्रेंस का इंपॉर्टेंस इसलिए है क्योंकि इसी कॉन्फ्रेंस के बाद ही हमारे कंट्री में भी जो एनवायरनमेंट से रिलेटेड जितने भी लॉज आए हैं और जो कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट किया गया है वो सब कुछ इसी कॉन्फ्रेंस के बाद शुरू हुआ था। तो ये क्या है ये कॉन्फ्रेंस, इस लेक्चर में हम लोग जानेंगे और हम देखेंगे कि ये इस कॉन्फ्रेंस को जो है, जब मिसेस गांधी ने इसको अटेंड किया, यहाँ पे ये ओरिजिनल पिक्चर है ऐसे, तो मिसेस गांधी ने यहाँ पे अटेंड किया तो उन्होंने वहाँ पे क्या बोला और वहाँ से वो क्या सीख के आए, क्या मैंडेट था कॉन्फ्रेंस का कि इंडिया में वो सारे के सारे एनवायरमेंटल लॉज को लेकर उन्होंने शुरू कर दिया हमारी कंट्री में। तो इस लेक्चर में हम देखेंगे। इसके अलावा इस लेक्चर में हमारा मेन पर्पस ये है कि हमें क्या देखना है, हमारी कंट्री में पॉल्यूशन से रिलेटेड हमारे खुद के जितने भी लॉज हैं वो सारे हमें कवर करने हैं, ताकि जब हम pt365 का पॉल्यूशन वाला चैप्टर करने जाएं तो वहाँ पे हमें कोई भी झिझक ना हो, कोई भी परेशानी ना हो। ये हमारा स्टैटिक पोर्शन है, ध्यान दीजिएगा, लेकिन प्लेलिस्ट में इसको मैं डालूंगा pt365 में ताकि आपको सुविधा हो देखने में। लेकिन ये हमारा स्टैटिक पोर्शन है और थोड़ा लंबा होगा, तो आप मेरे साथ रहिए और सुनते रहिए, कहानी की शुरुआत करते हैं हम। तो देखिए हमारा जो टॉपिक है वो है एनवायरमेंटल लेजिस्लेशंस ऑफ इंडिया, और उसके अंदर हम लोग खास करके आज पॉल्यूशन से हमारे जितने रिलेटेड लॉज हैं Anti Pollution वो पढ़ेंगे। लेकिन इसकी, इसकी एक हिस्ट्री है, हर चीज़ की एक हिस्ट्री होती है, चीज़ें ऐसे ही शुरू नहीं होती। देखिए हिस्ट्री ये है कि 1972 में स्टॉकहोम में, स्वीडन में एक कॉन्फ्रेंस हुआ था और उस कॉन्फ्रेंस का जो नाम था United Nation Conference on the Human Environment था इसका नाम। इसको स्टॉकहोम कॉन्फ्रेंस भी बोलते हैं। एक चीज़ और रिलेट कर दूं कि अभी तक मैंने आपको सारी कहानियों की शुरुआत की थी रियो अर्थ समिट से 1992 में, लेकिन ये जो चीज़ है ये 1972 में, मतलब रियो से 20 साल पहले हुई थी। और ये जब समिट हुआ, जब कॉन्फ्रेंस हुआ, तो ये सक्सेसफुल नहीं हुआ बहुत ज़्यादा, इससे चीज़ें हो नहीं पाई। तो इसी चीज़ को गाड़ी को आगे बढ़ाने के लिए फॉलो अप में बाद में यूएनसीईडी या रियो अर्थ समिट किया गया था 1992 में, और वही जो था वाटर शेड मोमेंट था। लेकिन शुरुआत तो यहीं से हो गई थी, United Nation Conference on the Human Environment, जिसको कि हम लोग स्टॉकहोम कॉन्फ्रेंस भी बोलते हैं, और उसे जो डिक्लेरेशन निकला हम लोग उसको स्टॉकहोम डिक्लेरेशन बोलते हैं। इंदिरा गांधी यहाँ गई थी, उन्होंने अटेंड किया था, ये 1972 में हुआ था। तो इसी को फॉलो अप करके बाद में क्या किया गया था, conference United Nation Conference on Environment Development, ये किया गया था 1902 में, जिसको रियो अर्थ समिट बोलते हैं। बाद में जोहान्सबर्ग अफ्रीका में World Summit on Sustainable Development कराया गया 2002 में, और बाद में फिर रियो प्लस ट्वेंटी कहाँ हुआ था, अगेन रियो में हुआ था, इसको बोलते हैं United Nation Conference on Sustainable Development, जो कि 2012 में हुआ था। तो ये तो इसकी कहानी हो गई कि स्टॉकहोम कॉन्फ्रेंस के बाद क्या-क्या कराया गया, कैसे जो है एक लाइन खींची।
लेकिन यहाँ पे मैं कन्फ्लिक्ट आपको बताऊंगा और आपको थोड़ी वर्ल्ड हिस्ट्री की भी इसमें समझ आएगी, सोशियो पॉलिटिकल क्या कॉजेज थे, क्या हुआ था, और आपको आज ये भी पता चल जाएगा कि आखिर यूएनईपी का हेडक्वार्टर ऐसे अजीब जगह पे नैरोबी में, केन्या में क्यों बन गया, जबकि ऐसी चीज़ों का हेडक्वार्टर तो हमेशा देखा जाता है स्विट्जरलैंड में, न्यूयॉर्क में, केन्या में कैसे बन गया, पेरिस में होता है, केन्या में कैसे बन गया, ये चीज़ों की आपको अंडरस्टैंडिंग हो जाएगी। इसलिए मैं आपको थोड़ी पॉलिटिक्स बताता हूँ। देखिए हुआ क्या था इस कॉन्फ्रेंस में, जब कराए गए कॉन्फ्रेंस 1972 में, तो उस समय पे बहुत ज़्यादा कोल्ड वार चल रहा था। कोल्ड वार इतना ज़्यादा था कि ईस्टर्न यूरोप की जो कंट्री थी वो कम्युनिस्ट सोशलिस्ट कंट्री थी, उनका एक वारसॉ पैक्ट था, उसके अंदर वो आपस में रहती थी, जिसको बोलते हैं iron, iron dome of Russia बोला जाता था, यूएसएसआर ऐसा ही कुछ नाम था, मतलब वहाँ पे कम्युनिस्ट कंट्री का प्रभाव था। तो आपको पता होगा कि इस टाइम पे जर्मनी जो था दो पार्ट में डिवाइड हो गया था वर्ल्ड वार टू के बाद। एक पार्ट तो वेस्टर्न इन्फ्लुएंस में था, उसको वेस्टर्न जर्मनी बोलते हैं, काफ़ी डेवलप हो गया। और दूसरा जो था वो ईस्टर्न जर्मनी, वो कम्युनिस्ट प्रभाव में था, वो काफ़ी अंडर डेवलप था। बाद में वॉल गिर गई 1990 के आसपास, जब कोल्ड वार फिनिश हुआ तो जर्मनी यूनाइट हो गया, लेकिन उस टाइम से सेपरेट था। प्रॉब्लम क्या थी कि चूंकि यूनाइटेड नेशन में अमेरिका का दबदबा था, तो वहां पे जो ईस्टर्न जर्मनी था उसको फुल मेंबरशिप नहीं दिया गया था। तो जब ये कॉन्फ्रेंस हुआ तो ईस्टर्न जर्मनी को पार्टिसिपेट नहीं करने दिया गया। बोला कि आपकी जो है यूनाइटेड नेशन की फुल मेंबरशिप तो है नहीं, पेन चला लूँ क्या, हम्म, लेकर आया। तो बोला गया कि आपकी जो फुल मेंबरशिप तो है नहीं यूनाइटेड नेशन की, तो ईस्टर्न जर्मनी को क्या बोला गया कि उसको अलाउ नहीं किया गया, ठीक है। तो जब नहीं अलाउ किया गया ईस्टर्न जर्मनी की, तो ऑब्वियसली वो कम्युनिस्ट कंट्री थी, रशिया के प्रभाव में थी। तो जो यूएसएसआर उस टाइम पे था वो काफ़ी नाराज हो गया, उसने अमेरिका को बहुत बुरा भला बोला। तो एक तो कॉन्फ्रेंस यहीं पे थोड़ा सा मतलब डगमगा गया अपनी लाइन से कि करना क्या था, हो क्या रहा है, झगड़ा हो रहा है। इनके बीच में क्या था, यूएसएसआर का क्या था कि उनका एक वारसॉ पैक्ट था। तो वारसॉ पैक्ट में ईस्टर्न जर्मनी के, ईस्टर्न यूरोप के सॉरी सेवन कंट्री आते थे जो कि सोशलिस्ट रिपब्लिक थे उस टाइम पे, और साथ में यूएसएसआर आता था। इनका जो वारसॉ पैक्ट था वो 1955 में बना था ये कम्युनिस्ट कंट्री को जोड़ने के लिए। और उसको क्यों किया गया था, क्योंकि अमेरिका ने पहले उसके नाटो बनाया था वर्ल्ड वार के जस्ट बाद 1949 में, जिसका कि हेडक्वार्टर ब्रुसेल्स बेल्जियम में है। तो अमेरिका ने जब ये नाटो बनाया तो उसके रिएक्शन में रशिया ने, यूएसएसआर ने और सेवन ईस्टर्न यूरोप के सोशलिस्ट रिपब्लिक ने 1955 में क्या बनाया था, वारसॉ पैक्ट से बनाया था कि हम साथ रहेंगे, हम साथ लड़ाइयाँ करेंगे। अच्छा, नाटो का एक प्रोविजन है कि अगर आप उसकी पार्टिकुलर किसी एक भी कंट्री को अटैक कर देते हो तो बाकी कंट्री की जिम्मेदारी है कि आपको वो लोग काउंटर अटैक करें, भले वो इन्वॉल्वमेंट हो या नहीं हो, बाकी आपको अटैक करेंगे। नाटो इस तरह से बहुत प्रोटेक्टिव मेजर है। तो रिएक्शन में नाटो के क्या बन गया था, वारसॉ पैक्ट। तो यूएसएसआर की जिम्मेदारी थी कि जो ईस्टर्न जर्मनी की उन्होंने पार्टिसिपेट नहीं कर, करने दिया तो वो थोड़ा गुस्सा दिखाए। तो जो कॉन्फ्रेंस हुआ स्टॉकहोम में, उसके काफ़ी अगेंस्ट रहा यूएसएसआर। तो एक तो उन्होंने थोड़ा सा मनोबल डगमगा दिया कॉन्फ्रेंस का।
अच्छा, यहाँ पे मैं आपको एक और चीज़ बताना चाहूँगा कि लास्ट जो नाटो का मेंबर बना है 27 मार्च 2020 में ही बना है, वो नॉर्थ मैसेडोनिया बना है, याद रख लीजिएगा, भूलिएगा नहीं। हेडक्वार्टर बेल्जियम ब्रुसेल्स में है, 1949 में बना था। वारसॉ पैक्ट अब खत्म हो चुका है, वो बना था 1955 में। मैं आपको ये बताना चाहूँगा, एक तरफ वारसॉ पैक्ट हो गया यूएसएसआर वाला, एक तरफ अमेरिका का हो गया नाटो हो गया, नाटो में यूरोपियन और अमेरिकन कंट्रीज हैं, लेकिन एक नॉन अलाइंड मूवमेंट है वो हमारी कंट्री की है। कैसे है देखिए, इसमें 120 खाली डेवलपिंग नेशन है, सारे गरीब गरीब नेशन यहाँ पे, डेवलपिंग नेशन यहाँ पे बैठे हुए हैं, लेकिन चाइना नहीं है। चाइना इसका ऑब्जर्वर मेंबर है, फुल मेंबर नहीं है। इसके जो प्रिंसिपल्स थे वो बनाए गए थे, एक बांडुंग कॉन्फ्रेंस हुआ था इंडोनेशिया में 1955 में, जिसमें कि कई एशियन और अफ्रीकन कंट्री गए थे, हमारे जवाहरलाल नेहरू वगैरह भी गए थे। तो प्रिंसिपल्स तो आए इसके बांडुंग कॉन्फ्रेंस से, तो यूपीएससी में आ सकता है बांडुंग कॉन्फ्रेंस किससे रिलेटेड है। नॉन अलाइंड मूवमेंट की वहाँ पे जो है नींव रखी गई थी, पिलर्स रखे गए थे इंडोनेशिया में, बांडुंग में। ये हुआ था कॉन्फ्रेंस 1955 में। बाद में 1961 में एर्स्टवाइल जो युगोस्लाविया था, जिसके अंदर सर्बिया आता था, अब युगोस्लाविया खत्म हो गया, आपको वर्ल्ड हिस्ट्री पढ़ोगे तो पता चलेगा युगोस्लाविया कंट्री नहीं है। उस टाइम पे युगोस्लाविया के अंदर पाँच छह नेशन मिला के बनाए गए थे, तो सर्बिया था और सर्बिया का कैपिटल बेलग्राद, वो अभी भी है। तो यहाँ पे 1961 में एक मीटिंग हुई, तो वहाँ पे नॉन अलाइंड मूवमेंट को स्टैब्लिश कर दिया गया और आज उसके 120 मेंबर है। इंडिया अब इसमें खास इंटरेस्टेड नहीं है क्योंकि इंडिया यूएस के बहुत क्लोज हो चुकी है। जो ये इसका इस्टेब्लिशमेंट किया गया था 1961 में बेलग्राद सर्बिया में या युगोस्लाविया में उस टाइम पे नॉन अलाइंड मूवमेंट का, तो तीन जो वर्ल्ड के लीडर थे वो बहुत इंपॉर्टेंट है, तीनों स्टेट्समैन हैं या कि ये थे। इंडिया की तरफ से तो नेहरू जी गए थे, इंडोनेशिया के जो पीएम थे या बोलिए कि हेड ऑफ द स्टेट थे वो सुकार्नो थे, सुकार्नो थे। और इनको तो आप जानते होंगे वर्ल्ड हिस्ट्री में बहुत फेमस नाम है। युगोस्लाविया के उस टाइम पे जो प्रेसिडेंट थे वो जोसिप ब्रोज टीटो, टीटो लोग बहुत अच्छे से याद रखते हैं, तो टीटो थे युगोस्लाविया के, उनकी तो कंट्री खत्म हो गई। तो ये तीन लोगों ने नॉन अलाइंड मूवमेंट का एस्टेब्लिशमेंट फाइनली कर दिया था 1961 में। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आप याद रखोगे बेलग्राद सर्बिया में और बांदुंग कॉन्फ्रेंस दोनों याद रखोगे, बाकी मैसेडोनिया भी याद रख लेना कि इसमें आया नाटो में। अब देखिए दूसरा तो एक तो यूएसएसआर हैप्पी था, दूसरा एक और जो कंट्री थी उसको भी गिला शिकवा था, वो चाइना थी। चाइना क्यों अनहैप्पी थी? क्योंकि वियतनाम वार चल रहा था 1955 से 1975 चला था, और ये बांडुंग कॉन्फ्रेंस कब हो रहा है? 72 में हो रहा था। उस टाइम पे वियतनाम वार जो था वो पीक पे था। अब वियतनाम वार के अंत में क्या हुआ, कम्युनिस्ट कंट्री बन गई वो, तो कम्युनिस्ट लोगों को जीतना था वहां पे, ये चाहता था चाइना, और अमेरिका उसके खिलाफ थी। ये मैं आपको वर्ल्ड हिस्ट्री में अलग से पढ़ाऊंगा, ठीक है, लेकिन इतना इंट्रोडक्शन दे रहा हूँ कि 1955 से 1975 जो है ये वियतनाम की वार चल रही थी, इसमें यूएस इन्वॉल्व था, बाहर से आके लड़ाई कर रहा था। लास्ट में उसने गिव अप कर दिया कि नहीं हो पाएगा भैया, तो चाइना अनहैप्पी था, तो उसने भी इस कॉन्फ्रेंस में आवाज उठानी शुरू कर दी यूएस के खिलाफ। तो पूरा जो कॉन्फ्रेंस था ना वो डगमगा गया। अब इनकी चाइना और यूएसएसआर की आवाज इतनी स्ट्रांग हो गई कि इससे जो <laughs> छोटे-छोटे कंट्री थे, डेवलपिंग नेशंस थे अफ्रीका और एशिया के, वो बोले कि हम भी बहुत डिमांड करेंगे। मतलब 172 कंट्री आए थे और उसमें से 70 जो थे छोटे-छोटे कंट्री थे, उन्होंने बोला कि नहीं हम तो कुछ भी बोलेंगे, अब हमारी जो मर्जी हो करेंगे। तो उन्होंने बोला, सब प्रेशर बनाया कि जब आप बहुत अच्छे हो ना वेस्ट वाले, तो आप एक काम करो, आज जो मीटिंग करवा रहे हो आप लोग स्टॉकहोम कॉन्फ्रेंस करवा रहे हो, तो एनवायरनमेंट के मैनेजमेंट के लिए वर्ल्ड वाइड एक बॉडी बनाओ।
और उसका हेडक्वार्टर आप किसी डेवलपिंग नेशन में रख दो, गरीब नेशन में रख दो, तब मानेंगे कि आप कितनी चीज़ें हमारे लिए कर सकते हो। उसके पहले सारे जो यूनाइटेड नेशन के किसी भी स्पेशलाइज्ड बॉडी या उसके ऑर्गन के हेडक्वार्टर बनते थे, सारे वेस्टर्न कंट्री में। आज भी आप देख लो ना, यूनेस्को वगैरह देख लो, पेरिस में है, है ना, बाकी सब यूएन का उधर ही रहता है डेवलप्ड कंट्री में। तो अमेरिका थोड़ा डर गया, बोला कि यार ये मतलब ये रशिया भी खिलाफ है, चाइना भी खिलाफ है, अगर डेवलप डेवलपिंग नेशन भी खिलाफ हो जाएंगे तो इमेज क्या रहेगी। तो वही इमेज सेविंग के चक्कर में ये वेस्टर्न कंट्रीज ने और यूएस ने क्या बोला कि ठीक है एक काम करते हैं, हम एक यही अच्छा इसी कॉन्फ्रेंस से, स्टॉकहोम कॉन्फ्रेंस से ही यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम बना था, यूएनईपी जो आप जानते हो। ऑलरेडी मैंने pt365 के फर्स्ट फेज में काफी डिस्कशन किया उसका, यूएनईपी का। तो यूएनईपी जो बना था यही स्टॉकहोम कॉन्फ्रेंस के बाद 1972 में ही बनाया गया, तो वहीं पे लोगों ने बनाया था। और वो जो बॉडी बनी उसका जो हेडक्वार्टर है यूएन एजेंसी का, वो डेवलपिंग कंट्री के नाम पे कहाँ पे बनाया गया, नैरोबी केन्या में। अब आपको समझ में आ गया, आप जिंदगी में भूलोगे नहीं भूलोगे, कहानी पता चल गई। इसीलिए नैरोबी केन्या में बनाया गया यहाँ ले जाके, और वहाँ पे बहुत सारी चीज़ों का वहाँ पे हेडक्वार्टर है उसके अंदर। तो यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम कब बना? स्टॉकहोम कॉन्फ्रेंस के बाद 1972 में बना। हेडक्वार्टर कहाँ बना? नैरोबी केन्या में। हिस्ट्री आपने जान ली क्यों हुआ ऐसा। कॉन्फ्रेंस का रिजल्ट क्या था? स्टॉकहोम डिक्लेरेशन आया ऑन एनवायरनमेंट एंड डेवलपमेंट, जिसको कि डिक्लेरेशन ऑन ह्यूमन एनवायरनमेंट भी बोलते हैं। इंदिरा गांधी जो थी वहां पे उनका एक इंपॉर्टेंट योगदान है कि जब इंदिरा गांधी की मैंने इमेज जो दिखाई, जो स्पीच दे रहे थे, उसमें उन्होंने ये बोला कि देखिए इकोलॉजिकल मैनेजमेंट और पॉवर्टी एलिविएशन, मतलब पॉवर्टी खत्म करना, इन दोनों में बहुत अच्छा एक तरह का कनेक्शन है। इस कनेक्शन की उन्होंने बात की। फिर वो जब इंडिया में आई तो उन्होंने क्या किया, ये मीटिंग से उन्होंने जो भी लर्निंग ली, जो भी उसका मैंडेट था, उसके हिसाब से ढेर सारे एक्ट्स, पॉलिसीज और उन्होंने इनिशिएटिव लिए। तो सबसे पहले ये पढ़ लेते हैं कि जब बात हो गई यूएनईपी की तो यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम होता क्या है। देखिए इसको आप लोग शॉर्ट में प्यार से यूएन एनवायरनमेंट भी बोलोगे तो भी चलेगा। ये करता क्या है, डील्स विथ सारे जो मेंबर यूनाइटेड यूनाइटेड नेशन का एजेंसी है, ठीक है, तो सारे यूनाइटेड नेशन मेंबर जो हैं उनके जितने भी एनवायरमेंटल प्रॉब्लम वगैरह हैं उनमें ये डील करता है। एक और फैक्ट आपको बता दूं, आपने पढ़ा ना intergovernmental panel on climate change, IPCC की रिपोर्ट पढ़ी है pt365 में। ये जो आईपीसीसी है बना था 1988 में, जबकि विराट कोहली का जन्म हुआ था और प्रिवेंशन ऑफ करप्शन एक्ट आया था। ये जो आईपीसीसी बना है उसको बनाया है ये यूएनईपी ने, और साथ एक और बॉडी है वर्ल्ड मेटियोरोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन डब्ल्यूएमओ। इन दोनों ने मिलकर ही आईपीसीसी को बनाया था 1988 में। और एक चीज बताता हूँ, यूएनईपी की सक्सेस कहाँ काउंट करोगे आप? जो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल है ना 1987 का, वो पूरा यूएनईपी की देन है। इसके अलावा मीनामाटा कन्वेंशन मरकरी के लिए मैं आपको आगे बताऊंगा, 2012 में आया था, तो वो भी यूएनईपी की देन है। फिर और भी है, सोलर लोन प्रोग्राम होता है। इसमें क्या करते हैं ये यूएनईपी वाले की जो डेवलपिंग नेशन है उनमें सोलर पावर को डेवलप करने के लिए उनको लोन देते हैं, सस्ते में दिलवाते हैं, और इससे इंडिया को बहुत हेल्प मिली है। और इंडिया के सोलर प्रोजेक्ट जो है यूएनईपी के सोलर लोन प्रोग्राम से बहुत बेनिफिट हुआ।
हुआ है उनको। यूएनईपी की जब हम सब वर्ल्ड हेल्थ वगैरह पढ़ रहे थे ऑर्गेनाइजेशन, तो सबकी गवर्निंग बॉडी पढ़ रहे थे। यूएनईपी की गवर्निंग बॉडी को क्या बोलते हैं? यूएन environment असेंबली। ये बनी थी 2012 से चल रही है, यूनाइटेड नेशन environment असेंबली उसकी गवर्नमेंट बॉडी, गवर्निंग बॉडी है। जब इंदिरा गांधी इंडिया आ गई तो उन्होंने कुछ कुछ करना शुरू किया। देखिए पहले तो ये कि वहीं कॉन्फ्रेंस है 1972 में, लेकिन एक वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट वो पहले ही लेकर आ चुकी थी, एक साल पहले जाने के पहले तैयारी कर रही थी कि देखो हमने भी कुछ किया है। तो जो आपका डब्ल्यू एल पी ए है, डिटेल में बाद में पढ़ाऊंगा, बायोडाइवर्सिटी में 1971 में आया था। तो ये इंदिरा गांधी का कर्म है, अच्छा कर्म है। देखिए आप एक चीज़ आपको बता रहा हूँ, इंदिरा गांधी को लोगों ने ऑटोक्रेट बोला, बहुत बुराइयां करते हैं, सब कुछ करते हैं, ठीक है, लेकिन ठीक है अपनी अपनी पॉलिटिकल एफिलिएशन होती है, सब ठीक है, लेकिन एज ए प्राइम मिनिस्टर मुझे लगता है कि कुछ लोगों को मतलब आप बोल सकते हो कुछ लोगों ने अच्छा काम किया है, जैसे जवाहरलाल नेहरू हो गए, इंदिरा गांधी हो गई, वाजपेयी हो गई, इन पे बहुत ज़्यादा क्वेश्चन उठाना ठीक नहीं है। I know इमरजेंसी हुई थी, इमरजेंसी लेकिन एक्चुअली सीधे पब्लिक के खिलाफ नहीं थी, वो पॉलिटिकल एक तरह से इशू था, तो लीडर्स ज़्यादा प्रभावित हुए थे। आपको जानते हो आप इमरजेंसी के टाइम पे एजुकेशन वगैरह आपको पता है स्कूलिंग वगैरह बहुत अच्छे से शुरू हो गई थी क्योंकि सारे लोग डिसिप्लिन में हो गए थे। I am not favouring emergency, but I am saying the extent to what we see कि what happened in emergency, we ignore the successes of Indira Gandhi, what she did for us. मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, आप लोग ले लो, न्यूक्लियर टेस्ट हुआ था पोखरण में, स्माइलिंग बुद्धा इंदिरा गांधी ने कराया। सियाचिन का ग्लेशियर जो है ये पाकिस्तानी चढ़ रहे थे, इंदिरा गांधी ने पोलर एरिया में जाने के लिए जो सूट होता है वो कंपनी जो है पाकिस्तानी लोगों को देने जा रही थी, वहाँ की आर्मी को देने जा रही थी बेचने के लिए, ताकि आप सियाचिन में चले जाओ। इंदिरा गांधी ने ये पता कर लिया और सियाचिन ग्लेशियर पर उन्होंने कब्जा कर लिया पहले अपने लोगों को भेज के। अब वो जो वेंटेज पॉइंट है वहाँ से हमें बहुत बेनिफिट मिला हुआ, हम देख पाते हैं कि ये काराकोरम हाईवे पे क्या हो रहा है। अब ये सारे जो है Shaksgam valley, Karakoram highway, Sir Creek, ये सारा चीज़ें मैं आपको जो है अपना बॉर्डर डिस्प्यूट में कराने वाला हूँ आगे, तो आप उसके लिए रेडी रहिए। फिर देखिए ये तो किया ही, पाकिस्तान को बांटना कितना इंडिया के लिए ज़रूरी था आप सोचिए, पूरा बॉर्डर से आप घिरे रहते चारों तरफ से। आज जो बांग्लादेशी घुसे बैठे हैं सारे पाकिस्तान के टेररिस्ट हो सकते थे, ये काम किया उन्होंने। फिर जो खालिस्तान का मूवमेंट था उसको दबाया, हाँ ठीक है गोल्डन टेम्पल वाला इशू ब्लू स्टार वाला हो गया, I know, but जानबूझ के नहीं किया था, लाइब्रेरी जानबूझ के नहीं जलाई थी, बहुत ज़्यादा टेररिस्ट है अंदर। चलो वो हो भी गया तो पनिशमेंट तो मिल गया ना। बेअंत सिंह और सतवंत सिंह दोनों ने आ, उन्होंने अपनी ड्यूटी निभाई, क्या बताओ, उनकी ड्यूटी तो थी कि उनको प्रोटेक्शन करना, बॉडीगार्ड थे, लेकिन फायर कर दी, तो वर्क एथिक्स से तो वो भी हट गए, बट ठीक है पनिशमेंट अगर बोलोगे तो वो तो उनको किसी न किसी तरह से मिल ही गया। बाकी आप देखो कि आपका जो सिक्किम है वो इंडिया में इंदिरा गांधी लेकर आई थी। आपको मैंने इंटीग्रेटेड मिसाइल डेवलपमेंट प्रोजेक्ट पढ़ाया, वो इंदिरा गांधी लेकर आई थी। न्यूक्लियर टेस्ट बता ही दिया। अब मिजोरम में एक बहुत ज़्यादा रिवेलियन चल गया तो उन्होंने डिक्लेयर कर दिया था कि वो इंडिया से एकदम सेपरेट हो रहे हैं, वहाँ पे एकदम कब्जा ही कर लिया था kind of Mizo national front वगैरह ने। यार उसको भी इंदिरा गांधी ने दबा दिया और तब से मिजोरम में जो है मतलब इंसर्जेंसी खत्म हो रही है। हाँ थोड़ी गलती हुई थी वहाँ पे बॉम्ब अटैक किए थे एयरफोर्स से, ऊपर से बम गिरवाए थे। ये शायद पहली बार ऐसी कंट्री में हुआ क्योंकि सिटीजन्स पे या जिस पे भी है कंट्री के टेरिटरी के अंदर बॉम्ब गिराना पहली बार हुआ था। I don't favour that, but ठीक है चीज़ें तो ख़त्म कराई ना। सिक्किम आया और नहीं किया, इतना ही नहीं किया उन्होंने।
आप जो आज जानते हो कि आपकी बाहर की जो इंटरनेशनल आपकी इंडिया की जो इंटेलिजेंस एजेंसी है, रिसर्च एंड एनालिसिस विंग, ये भी तो इंदिरा गांधी ही लेकर आई थी। या पाकिस्तान को वार में हराया, प्रिजनर्स ऑफ वार, आज तक आप उसकी फोटो का आप घुमाते हो कि ऐसे किया हमने वैसे किया, ये सब किया इंदिरा गांधी ने। बाकी अब जब ये चैप्टर पढ़ोगे तो आपको पता चलेगा कि उन्होंने काफी काम किया। स्टॉकहोम कॉन्फ्रेंस में जाने के बाद अब चलिए लाइन पे आते हैं। वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट लेकर आई 1971 में, उसके बारे में डिस्कशन बाद में, बायोडाइवर्सिटी में। अब इन्होंने जो फोर्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट लाया था, अमेंडमेंट किया था 1976 में, तो बहुत कुछ किया था। लेकिन आज हम देखेंगे कि एनवायरमेंट के लिए क्या किया था इस अमेंडमेंट में, जिसकी बहुत बुराई होती है, मिनी कॉन्स्टिट्यूशन बोलते हैं। देखिए, एक तो उन्होंने फंडामेंटल ड्यूटी जोड़ी थी, तो ओवरऑल सारे जो फंडामेंटल ड्यूटी तो उसी टाइम पे जोड़ी थी। उसमें जो आर्टिकल 51 ए है उसका जो क्लॉज जी है, ओवरऑल क्या है फंडामेंटल ड्यूटी का आर्टिकल क्या है, एक ही आर्टिकल है 51 ए, उसका जो क्लॉज जी है उसमें देखिए क्या लिखा हुआ है, it is a fundamental duty of the citizen to protect and improve the natural environment including what, forest, lake, river, wild life and also have compassion for living creatures. सारे जानवरों से प्यार करो, फॉरेस्ट, लेक, रिवर और वाइल्ड लाइफ को बचाओ और नेचुरल एनवायरनमेंट को इंप्रूव करो, प्रोटेक्ट करो। ये फंडामेंटल ड्यूटी जो है आर्टिकल 51 ए के क्लॉज जी में मेंशन्ड है और ये forty second constitutional amendment act 1976 में इंदिरा गांधी लेकर आई। तो उन्होंने ये नहीं बोला खाली सिटीजन पे नहीं थोप दिया, डीपीएसपी भी एक लेकर आई। Directive principle of state policy में उन्होंने क्या आर्टिकल ऐड किया, आर्टिकल 48 ए, ये भी इसी forty second constitutional amendment act 1976 से उन्होंने ये बोला कि स्टेट शैल, मतलब government shall, state shall endeavour, try करेगा to protect and improve the environment and to safeguard and improve the forest and wild life of the country. तो जिम्मेदारी अपने पे भी डाली, स्टेट ये ट्राई करेगा। इसकी जो डीपीएस की 48 ए में जो लिखा हुआ है कि state shall endeavour to protect the environment and improve the environment and protect the wild life and forest, ये सब जो लिखा हुआ है, इसकी जो ओरिजिन है, इसका जो स्पिरिट है वो आर्टिकल 21 में है, क्योंकि वहाँ राइट टू हेल्दी एनवायरनमेंट भी है राइट टू लाइफ में। तो हेल्दी एनवायरनमेंट तभी तो रहेगा ना जब आप उसके वाइल्ड लाइफ को प्रोटेक्ट करोगे, एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करोगे, इंप्रूव करोगे, फॉरेस्ट को इंप्रूव करोगे, प्रोटेक्ट करोगे, तभी होगा ना। तो आर्टिकल 21 में इसकी ओरिजिन है। साथ ही साथ उन्होंने क्या किया, इसी forty second constitutional amendment act 1976 उन्होंने क्या किया, देखिए सेवेंथ शेड्यूल में आपकी लिस्टिंग है, तो उसमें एक स्टेट लिस्ट में दो टॉपिक थे, वाइल्ड लाइफ, फॉरेस्ट, बाकी टॉपिक के अलावा वाइल्ड लाइफ और फॉरेस्ट। ये पार्टिकुलर जो वाइल्ड लाइफ है और फॉरेस्ट है, ये जो दो टॉपिक है उनको उन्होंने कंकरेंट लिस्ट में लाया, इसलिए ताकि जो इंडियन गवर्नमेंट भी, सेंट्रल गवर्नमेंट भी उसके लिए कुछ कर पाए। फिर इन्होंने साथ ही बाद में 1980 में डिपार्टमेंट ऑफ एनवायरनमेंट बनाया, जो कि वही डिपार्टमेंट ऑफ एनवायरनमेंट जो कि 1980 में बना था, 1985 में बन गया ministry of environment and forest, और मोदी गवर्नमेंट ने इसको ministry of environment and forest को 2014 में ministry of environment forest and climate change बना दिया। तो इतना ही नहीं, इंदिरा गांधी का अगर आप 1969 से लेकर 1974 का अगर फोर्थ फाइव ईयर प्लान देखेंगे तो उसमें भी फोकस था किस पे, हारमोनियस डेवलपमेंट पे, on the basis of comprehensive appraisal of environmental issues. मतलब एनवायरमेंटल अप्रेजल का इश्यूज का सॉरी कंटिन्यूअस कॉम्प्रिहेंसिव अप्रेजल करेंगे, क्या है सिचुएशन है नहीं, उसके हिसाब से हम डेवलपमेंट, एक हारमोनियस डेवलपमेंट करेंगे। और ये फोर्थ फाइव ईयर प्लान में लिखा हुआ था 1969 से 1974 वाले में।
अब इतना सुन लिया आपने कहानी, तो अब पॉल्यूशन रिलेटेड लॉ पे चले आइए, कहानी हो गई। तो वही है स्टॉकहोम की जो कॉन्फ्रेंस की सीख थी, वहाँ से सीख लेके इंदिरा गांधी ने सबसे पहले पॉल्यूशन रिलेटेड लॉ में, देखिए उस पर एयर पे इतना फोकस नहीं था, उस टाइम पे फोकस था वाटर पे। तो उन्होंने सबसे पहले क्या, अच्छा इसी बात पे पानी पी लीजिए, थोड़ा सा पानी पी लीजिए, चलता है ना, मैं भी पी लूँ क्या, अच्छा थोड़ी देर बाद। पॉल्यूशन रिलेटेड लॉ की बात करें तो सबसे पहला क्या आया, इंदिरा गांधी लेकर आई थी 1974 में, जिसका अमेंडमेंट किया गया 1988 में। लेकिन लॉ का नाम क्या है, the water, the water, okay, the water prevention and control of pollution act 1974, ये इसका नाम है। आप ऐसे याद रख लीजिए, प्रिवेंशन कंट्रोल याद नहीं रहेगा, कोई बात नहीं, द वाटर एक्ट याद रख लीजिए, 1974 में बना था। वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट हमारे एनवायरनमेंट से रिलेटेड पहला लॉ आया था 1971 में, ये भी आपको बता दूँ। उसके पहले आज़ादी के बाद कोई लॉ वगैरह नहीं, नहीं आई थी हमारी कंट्री में एनवायरनमेंट के लिए, कुछ नहीं आया था। तो 1974 में क्या आया, द वाटर एक्ट, अमेंडमेंट किया गया था 1988 में। इसमें क्या है, इसमें आपको ये याद रखना है कि इसमें सेंट्रल पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड बनाया गया और स्टेट पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड बनाया गया। तो ये सब क्या है, ये लोग स्टैट्यूटरी बॉडीज हैं, ठीक है। सीपीसीबी और एसपीसीबी करते क्या है, देखिए ये रेगुलेटरी बॉडी है। उस टाइम पे खाली वाटर की बात थी तो जितना भी एफ्लुएंट आपके इंडस्ट्री से निकलता था उसको ये लोग चेक करती थे और उसके लिए स्टैंडर्ड सेट करते थे। मतलब क्या है, एक फैक्ट्री है जिससे कि मान लीजिए कि उस सीवेज वगैरह निकल रहा है, कुछ भी मतलब गंदा निकल रहा है, तो उसका वो लोग स्टैंडर्ड बनाती थी कि इतना होना चाहिए, इतना नहीं होना चाहिए। यही होता है एफ्लुएंट, वही होता है जैसे लेदर इंडस्ट्री का एफ्लुएंट। तो ये क्या करती हैं, ये स्टैब्लिश भी करती हैं और एनफोर्स भी करते हैं एफ्लुएंट के स्टैंडर्ड्स और फैक्ट्रीज को। तो ये स्टैंडर्ड बताती हैं कि इतना होना चाहिए, इतना मिलीग्राम निकलना चाहिए, इतना माइक्रोग्राम होना चाहिए, इतना हैवी मेटल होना चाहिए, इससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए, इतना ट्रीटेड होना चाहिए, और उसको एनफोर्स भी करते हैं। लेकिन याद रखिएगा कि ये फाइन नहीं लगा सकती, सीपीसीबी और एसपीसीबी फाइन नहीं लगा सकती, रिकमेंड करती हैं कि कितना फाइन लगाना चाहिए, फिर वो गवर्नमेंट करती है। 1988 में इसमें अमेंडमेंट किया गया, ठीक है। इसमें यह बोला गया कि अगर कोई फैक्ट्री है डिफॉल्ट कर रही है, इंडस्ट्रियल प्लांट है कोई डिफॉल्ट कर रहा है इस आर, इस स्टैंडर्ड पे, तो सीपीसीबी क्या कर सकती है या ये जो एसपीसीबी क्या कर सकते हैं, उस फैक्ट्री को क्लोज कर सकते हैं। 1988 में उनको अधिकार दे दिया गया कि क्लोज कर सकते हैं। सीपीसीबी खाली, एक तो सीपीसीबी क्या करता है, सारे जो स्टेट पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड है उनको कोऑर्डिनेट करता है, पॉलिसीज फॉर्मुलेट करता है, और साथ ही यूनियन टेरिटरी में अगर वाटर पॉल्यूशन की बात आएगी तो वो सीपीसीबी देखता है, ठीक है। चेयरमैन जो होते हैं इसके अपॉइंट किए जाते हैं कैबिनेट कमेटी जो होती है अपॉइंटमेंट की उसके द्वारा, जिसके कि कौन होते हैं हेड, प्राइम मिनिस्टर होते हैं। एक तरह का टेक्निकल विंग है, रिसर्च वगैरह करता है, ऑब्वियसली स्टैंडर्ड डेवलप करा तो रिसर्च करेगा। हेडक्वार्टर जान लीजिए दिल्ली में है, सेवन इसके जोनल ऑफिस भी हैं, और इसके चूंकि रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन है, टेक्निकल ऑर्गेनाइजेशन है सीपीसीबी, तो इसके पांच लैब भी हैं। अब मजेदार बात क्या है कि इसको पहले तो वाटर एक्ट से बनाया गया और वाटर वाला कंट्रोल का दे दिया गया एफ्लुएंट वगैरह का स्टैंडर्ड सेट करने के लिए। लेटर क्या हुआ, इंडिया में थोड़ा और नया जोश आ गया, इंदिरा गांधी थी ही, उन्होंने बोला कि पानी की बात होगी अब हवा की बातें करेंगे, तो air prevention and control of pollution act 1981 एकदम सिमिलर एक्ट है, बस ये वाटर का था, ये एयर का है, 1981 में बना था। और इस एयर एक्ट से भी सेम रेगुलेशन वगैरह के जितने भी अधिकार थे वो सीपीसीबी को दे दिए गए। तो अगर मैं आपको बोलूँगा कि सीपीसीबी किसके अंदर अंदर काम करती है, तो आप अभी तक जो बताया है उसके हिसाब से बोलोगे वाटर एक्ट, फिर बोलोगे एयर एक्ट, लेकिन बाद में 1986 में प्रोबेबली राजीव गांधी के टाइम पे एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एक्ट आया, जिसमें कि बहुत चीज़ें हैं, उसको तो मैं डिटेल से बताऊंगा। तो एयर एक्ट, वाटर एक्ट सबको इंटीग्रेट करने के लिए भी है। इसका मतलब ये नहीं कि पिछला वाला रिपील हो गया, वाटर एक्ट है, एयर एक्ट है, उसको बहुत ब्रॉड कर दिया है 1986 में ईपीए ने। अब से मैं ईपीए बोलूँगा एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एक्ट को, उसमें भी कई राइट जो हैं सीपीसीबी को और एसपीसीबी को दिए गए, ये आप देख लीजिए, है ना। तो तीनों एक्ट के थ्रू ये काम करता है। अगर हम बात करें the water prevention and control pollution cess act की, ये देखिए पिछला क्या था, water prevention control and pollution simple act था वो। अब यह एक सेस एक्ट आया था, ये आया था 1977 में, ये भी इंदिरा गांधी के टाइम पे। इसमें क्या बोला कि सेस क्यों लेते हैं, टैक्स क्यों लेते हैं, पैसे कमाने के लिए। तो चूंकि ये सीपीसीबी और एसपीसीबी को रिसर्च वगैरह करना है, एनफोर्स करना है, स्टैंडर्ड सेट करना है, तो इनका खर्चा तो आना चाहिए ना। तो उन्हीं के फाइनेंशियल रिसोर्सेज को जनरेट करने के लिए और उनके एक्सपेंसेस को मीट करने के लिए ये सेस एक्ट लेकर आए थे, the water prevention and control of pollution cess act 1977। और तब तक वाटर ये एयर एक्ट नहीं आया था 1981 तक, तो इसीलिए वाटर सेस एक्ट ही बोलते हैं इसको। इसमें क्या है, जो भी एफ्लुएंट डिस्चार्ज करेगा वो एक सेस देगा, जितना भी करेगा, और उस सेस से ही सीपीसीबी और एसपीसीबी का खर्चा चलेगा। लेकिन अब बताओ कि कोई अच्छे तो इंडस्ट्री हो सकता है ना जो कि अच्छा ट्रीटमेंट करें एफ्लुएंट का, तो उनके लिए क्या है कि अगर आप इंस्टॉल करते हो एफ्लुएंट ट्रीटमेंट इक्विपमेंट बढ़िया वाला, तो आप जो दोगे सेस उस पर आपको छूट मिलेगी, रिबेट मिलेगी कितने की, 70% की। रट्टा हो गया। तो अब चलिए एयर एक्ट की बात करते हैं, the air prevention control of pollution act of 1981, जिसको अमेंड किया गया 1987 में। वाटर एक्ट को कब अमेंड किया गया था, 1988 में। एयर एक्ट को कब किया गया अमेंड, 1987 में। इसका भी काम वही है जो स्टॉकहोम कॉन्फ्रेंस में सीख कर आई थी, डिक्लेरेशन लेकर आई थी, उसी को एनफोर्स करने के लिए हमारी कंट्री में। अब जो सीपीसीबी एसपीसीबी हैं उनको जो है अथॉरिटी दी गई है एयर पॉल्यूशन एक्ट के भी थ्रू, ये तो बता ही दिया। जो स्टेट्स हैं must have air pollution board. जो स्टेट, किसी स्टेट ने मान लो कि अभी तक उस लॉ के अंदर, पिछले वाटर लॉ के अंदर मान लो कि वाटर पॉल्यूशन बोर्ड नहीं बनाया था, तो जब बोला कि जब एयर पॉल्यूशन वाला लॉ जो आया तो वहां पे बोला कि नहीं, अब तो आप एयर पॉल्यूशन बोर्ड तो पक्का बनवा लीजिए, मैंडेटरी है अगर आपके पास कोई वाटर पॉल्यूशन बोर्ड अभी तक नहीं बना है। और ये भी साथ में बोला गया कि कोई भी इंडस्ट्री जो ऐसे एरिया में ऑपरेट कर रही है जो कि एक डेजिग्नेटेड एरिया है कि जहाँ पे पॉल्यूशन नहीं होनी चाहिए, एयर पॉल्यूशन, अगर वहाँ पे ऑपरेट कर रही है तो अगर करना है तो आपको जो है परमिट लेना पड़ेगा स्टेट पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड से, और यूनियन टेरिटरी में कहाँ से, सेंट्रल पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड से। ये सब एयर एक्ट में बोला गया। और साथ ही साथ स्टेट्स को बोला गया कि आप जो है एमिशन का एक स्टैंडर्ड सेट करिए इंडस्ट्री के लिए और ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री के लिए अपने स्टेट में, और वो कैसे स्टैंडर्ड सेट करिए उसके लिए आपको किसको कंसल्ट करना पड़ेगा, सेंट्रल पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड को, क्योंकि यही तो स्टैंडर्ड सेट करता है, वहां से मदद लीजिए और फॉलो करिए क्या, इसी का एक जो सीपीसीबी है वो क्या निकालता है, एम्बिएंट एयर क्वालिटी स्टैंडर्ड दिए हुए पूरे कंट्री में कि कहाँ कहाँ के हिसाब से, कौन कौन सी इंडस्ट्री के हिसाब से ए ए क्यू एस कितना होना चाहिए, एम्बिएंट एयर क्वालिटी स्टैंडर्ड कितना होना चाहिए, ये सब बाद में। 1987 में जो अमेंडमेंट किया गया तो उसमें ये बोला गया कि नॉइज पॉल्यूशन पे भी जो है एयर पॉल्यूशन का एक्ट जो है एक्सटेंड हो गया। तो नॉइज पॉल्यूशन पे किसका अधिकार है? एयर पॉल्यूशन एक्ट का ही अधिकार है। ये अमेंडमेंट 1987 में किया गया था। अब नेक्स्ट चले आइए जो सबसे इंपॉर्टेंट है, एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एक्ट 1986 में प्रोबेबली राजीव गांधी लेकर आए थे। ये हुआ क्यों था राजीव गांधी के टाइम पे? आपको मैंने पहले ही देखिए चीज़ें कैसे कनेक्ट होती हैं। एक में मैं आपको ऐसी इमेज दिखा के बता रहा था ना, ये वारेन एंडरसन वगैरह के बारे में, अर्जुन सिंह के बारे में। तो 1984 में क्या हुआ था, भोपाल गैस ट्रेजिडी हो गई। तो उसके बाद जो है जो सरकार है घबरा गई, तो उन्होंने बोला कि सारे इंडस्ट्रीज वगैरह के लिए एक स्टैंडर्ड सेट करना पड़ेगा हजार्डस मटेरियल से बचने के लिए। तो उसी के लिए ईपीए एक्ट आया था 1986 में, भोपाल गैस ट्रेजिडी के बाद। तो वो क्या करेगा, ये भी जो स्टॉकहोम कॉन्फ्रेंस में आपने जो मतलब डिसीजन लिए थे उसको इंप्लीमेंट करने के लिए इसका उतना योगदान है, इसीलिए इंट्रोडक्शन वहाँ पे दिया था। इसमें क्या करें, जो हमारा ईपीए एक्ट है उसका पर्पस ये है, प्रोटेक्ट करना है आपको और आपके एनवायरनमेंट को जो है protection and improvement of human environment. आपका जो एनवायरनमेंट है एक इंसान का, उसका प्रोटेक्शन भी करना है और इसको इंप्रूव भी करना है। और कोई भी अगर हजार्ड्स हैं, prevention of hazards to human beings and living creatures, plants and property, कोई भी ऐसा हजार्ड जो ह्यूमन बींग्स को प्रभावित करे, अफेक्ट करे, या कोई भी लिविंग क्रीचर्स को प्रभावित करे, जैसे आपकी गाय हो गई, भैंस हो गई उसके लिए, या फिर प्लांट वगैरह के भी कोई हजार्ड है, या प्रॉपर्टी के लिए भी कोई हजार्ड है। मतलब कल को मान लो कि एनवायरनमेंट में कुछ ऐसी चीज़ें हो जाए, एसिड रेन हो जाए और ताजमहल का जो है डिके होने लगे, तो प्रॉपर्टी है, उसका भी डिके देखना होगा। तो एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एक्ट का ये काम है कि उससे वो डील करेगा। और ये कब बना था? 1986 में बना था। अगेन उसका जो है स्टॉकहोम डिक्लेरेशन था, उसी से उसने अपना लर्निंग लिया। देखिए एक अम्ब्रेला लॉ है, अम्ब्रेला लॉ है और सारे के सारे लेजिस्लेशन को ये कोऑर्डिनेट करता है, एक फ्रेमवर्क देता है, डेवलप कर, फ्रेमवर्क डेवलप करता है किसके लिए? सेंट्रल गवर्नमेंट के लिए। और सारे के सारे जो सेंटर और स्टेट में गवर्नमेंट अथॉरिटी सारे जो हैं जो एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन में वर्क करते हैं, सबको आपस में ये क्या करता है, कोऑर्डिनेट करता है। ठीक है, इसमें एनवायरनमेंट पे एम्फेसिस है, तो एनवायरनमेंट की डेफिनेशन क्या दी है? Water, air, land, living beings and their inter relationship, this is called environment. और एनवायरनमेंट पॉल्यूशन की भी डेफिनेशन दी है, क्या बोला है? प्रेजेंस ऑफ पॉल्यूटेंट, या तो सॉलिड, लिक्विड और गैस, किसी भी फॉर्म में पॉल्यूटेंट हो, in such concentration that may be injurious to environment. Hazardous substance अलग से दिया, देखिए एक तो दिया है पॉल्यूटेंट जो कि सॉलिड, लिक्विड और गैस हो सकते हैं, हजार्डस सब्सटेंस अलग से दिया है, उसका क्या बोला है? सब्सटेंसेज और preparations which may cause harm to human beings और other living creatures, plants, micro organisms, property और एनवायरनमेंट, उसको बोला है हजार्डस सब्सटेंसेस। इस एक्ट की खास बात यह है, मैंने यहाँ पे स्टार मार्क इसलिए किया हुआ है, इस एक्ट की खास बात क्या है कि ये सेंट्रल गवर्नमेंट को एब्सोल्यूट अथॉरिटी देता है, एम्पावरमेंट देता है कि चाहे तो कोई भी मेजर ले सकती है एनवायरनमेंट के प्रोटेक्शन के लिए। सेंट्रल गवर्नमेंट को इसने बहुत स्ट्रॉन्ग कर दिया इस मामले में। इसमें हजार्डस वेस्ट के लिए, सब्सटेंसेज के लिए अलग से भी स्पेसिफिक प्रोविजंस दिए गए हैं, है ना। और पेनाल्टी का भी प्रोविजन, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये पेनाल्टी भी लगा सकती है। एक तो पेक्यूनरी पेनाल्टी लगा सकती है, मॉनेटरी, लेकिन अगर रिपीट करोगे तो जेल भी भेज सकती है, इम्प्रिजनमेंट भी कर सकती है। और इसके लिए जो कंप्लेन की बात हो रही है, एक तो गवर्नमेंट जो सर्वेंट है वो तो कर ही सकता है, साथ ही कोई सिटीजन को भी लगे कि कोई डिफॉल्टिंग हो रही है एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एक्ट के खिलाफ 1986 का उल्लंघन हो रहा है, तो कोई सिटीजन भी जो है केस फाइल कर सकता है एक नोटिस पीरियड देके प्रोबेबली 60 डेज का। इसको सिटीजन सूट पे बोलते हैं, सिटीजन सूट पे बोलते हैं क्योंकि सिटीजन केस फाइल कर रहा है। तो इसी एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एक्ट के अंतर्गत हमें कुछ और चीज़ें देखनी है। बड़ा सा रूल आया था 1989 में, ये रूल आए थे और ईपीए एक्ट 1986 के अंदर ही ये रूल आए थे। लॉ अलग होता है, उसी के अंदर रूल बनाए जाते हैं। तो रूल क्या था? Rules for the manufacture, use, import, export, storage of what hazardous microorganisms, genetically engineered organisms और सेल्स। 1989 के आसपास वो एरिया आ गया, वो एरा आ गया जब बायोटेक्नोलॉजी में रिसर्च होने लगे और जो है कई तरह के transformed organism, genetically modified organism बनने लगे। डर हुआ कि उनसे भी कहीं हजार्ड ना हो जाए, तो इसी के लिए उनके मैन्युफैक्चर को, यूज़ को, इंपोर्ट को, एक्सपोर्ट को, स्टोरेज को, सबको कंट्रोल करने के लिए, रेगुलेट करने के लिए, जेनेटिकली इंजीनियर्ड ऑर्गेनिजम्स के लिए, सेल्स के लिए 1989 में रूल बनाए गए। और ये जो रूल बनाए गए ये नोटिफाई किए गए ईपीए 1986 के अंदर। इसमें क्या डील करेंगे? बायोसेफ्टी डील करेंगे जेनेटिक टेक्नोलॉजी में और माइक्रो ऑर्गेनिजम्स में। किस किस एरियाज को कवर करेगा? देखिए, research and application of genetically modified organism, उनका जो है प्रोडक्ट भी हो सकता है, आप एक जीएमओ बनाया, आप उसका प्रोडक्ट आ रहा है, कोई वैक्सीन हो रहा है, कोई टॉक्सिन हो रहा है, तो उनके प्रोडक्ट को भी देखना पड़ेगा। उनके फील्ड में ट्रायल करने की नहीं करने, जैसे बीटी ब्रिंजल के लिए बोल रहे थे ना, करेंगे कि नहीं करेंगे, तो वही फील्ड ट्रायल्स को भी देखेगा कि हो सकता है बाकी कोई आपके जो लोकल इंडिजिनस प्लांट है उसको ख़राब ना कर दे या फिर कोई टॉक्सिसिटी ना कर दे सॉइल में। सीड का प्रोडक्शन कैसे करें कि नहीं करें, ये सारी चीज़ों को देखने के लिए ये रूल्स बनाए गए थे 1989 में। तो बड़ी मज़ेदार रूल्स हैं। तो इन रूलों ने, इस रूल ने क्या किया कि उन्होंने छह कॉम्पिटेंट अथॉरिटी बताए इंडिया में जो कि इसी के रूल को एनफोर्स करेंगी। जो रूल बनाया आपने 1989 में, तो उसके लिए कोई ऑर्गेनाइजेशन तो होनी चाहिए इसको एनफोर्स करने के लिए। तो सीपीसीबी वगैरह तो नहीं करेगा क्योंकि यहाँ तो माइक्रो ऑर्गेनिज्म की बात हो रही है। तो उन्होंने छह ऑर्गेनाइजेशन को चूज किया, उसमें से एक तो उसी टाइम पे उन्होंने रूल के थ्रू ही बनाया। तो मैं बता रहा हूँ छह कौन सा है। पहला होता है RDAC, recombinant DNA advisory committee. नाम में ये एडवाइजरी, तो ये एक एडवाइजरी नेचर में है, रिकमेंडेशन देता है। ये safety regulations in recombinant, recombinant मैंने आपको एक्सप्लेन किया हुआ साइंस एंड टेक्नोलॉजी में, जब जीन को मिला के एक नया तरह का जीन बनाया तो उसको रिकॉम्बिनेंट टेक्नोलॉजी बोलते हैं। तो रिकॉम्बिनेंट रिसर्च जो आपके कंट्री में हो रहा है या यूज हो रहा है या एप्लीकेशन हो रहा है, उसमें सेफ्टी रेगुलेशंस कौन देखता है, मतलब एडवाइस कौन देता है उसके मामले में, यही देता है RDAC, recombinant DNA advisory committee. ये एक एडवाइजरी रोल में है, होता कहाँ है, under department of biotechnology, under ministry of science and technology. ये सब हो चुका है डिस्कशन। दूसरा, review committee on genetic manipulation, RCGM। ये क्या होता है? मैनिपुलेशन मतलब चेंजेस, ये नहीं कि आप मुझे मैनिपुलेट करो मैं आपको करो, वो नहीं। मैनिपुलेशन मतलब यहाँ पे चेंजेस है, अल्ट्रेशन है। Review committee on genetic manipulation कहाँ है? ये होता है डिपार्टमेंट ऑफ बायोटेक्नोलॉजी के अंदर। तो दोनों डीबीटी के अंदर हो गए। ये क्या करता है? ये रेगुलेटरी बॉडी है या मॉनिटरिंग बॉडी है, रिव्यू करता है, रेगुलेट करता है। ये बायोसेफ्टी इश्यूज देखता है ऑनगोइंग रिसर्च प्रोजेक्ट में। कहीं मान लो कोई रिसर्च यूनिवर्सिटी में प्रोजेक्ट प्रोजेक्ट चल रहा है तो वहाँ पे देखेगा बायोसेफ्टी इशू सही से हो रहा है कि नहीं हो रहा है। तो आप देख रहे हो रिसर्च प्रोजेक्ट जो चल रहे हैं इंस्टीट्यूशंस वगैरह में, उस पर नजर कौन रखता है? आरसीजीएम। तो ये रेगुलेटरी या मॉनिटरिंग बॉडी है, डीबीटी में होता है। नेक्स्ट है बहुत इंपॉर्टेंट, हद से ज़्यादा रट लो, genetic engineering appraisal committee, GEAC जो होती है, यही रूल्स के थ्रू ही बनाई गई थी 1989 में, और ये ministry of environment forest and climate change के अंदर है। यही जो है जीएमओ वगैरह के फील्ड ट्रायल्स होने चाहिए कि नहीं होने चाहिए, करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, या उसके सीड रिलीज करने की नहीं करनी चाहिए। तो आपके कंट्री में बीटी कॉटन जो आया है उसके लिए अप्रूवल कहाँ से आई थी? जेनेटिक इंजीनियरिंग अप्रेजल कमेटी से ही आई थी। पहले फील्ड ट्रायल वगैरह कराया वो बीटी कॉटन का भी कर रहे थे, और ये जो जीएम मस्टर्ड का, सॉरी हाँ बीटी कॉटन तो रिलीज हो गया, जीएम मस्टर्ड का फील्ड ट्रायल उन्होंने किया था लेकिन उसकी रिपोर्ट सही से रिलीज नहीं की है, तो उस पर मोरेटोरियम लगा हुआ है। तो जेनेटिक इंजीनियरिंग अप्रेजल कमेटी समझ गए, ये कहाँ है? Ministry of environment forest and climate change के अंदर। नेक्स्ट है, ये सब तो यूनियन लेवल पे हो गया तीन। अब आगे चलते हैं, स्टेट बायोटेक्नोलॉजी कोऑर्डिनेशन कमेटी होती है स्टेट लेवल पे, इसको एसबीसीसी भी बोलते हैं। ये वही सारे काम करती है जो ऊपर हो रहा था, मॉनिटरिंग करेगी, इंस्पेक्ट करेगी, इन्वेस्टिगेट करेगी, और अगर कहीं देखेगी कि कोई डिफॉल्ट कर रहा है जीएमओ वगैरह में काम कर रहा है ऐसी टेक्निक में, जीन टेक्नोलॉजी में, जिससे कि एनवायरनमेंट को खतरा हो सकता है या पब्लिक को, तो उसको पनिश भी कर सकती है। तो स्टेट से तो काम नहीं चलेगा, आपको आईएएस बनने के बाद आपको भी कुछ करना है, तो उसके लिए है डिस्ट्रिक्ट लेवल कमेटी, ये होती है लोकल लेवल पे। ये पांच हो गए, लास्ट में देख लो दो तो स्टेट वाले हो गए, तीन यूनियन लेवल पे हो गए। लास्ट में ये देख लो इंस्टीट्यूशनल बायोसेफ्टी कमेटी, ये बहुत अलग तरह की चीज़ है, जहां पे पार्टिकुलर इंस्टीट्यूट में जहां पे रिसर्च हो रहा है उसके अंदर आईबीएससी बनाया जाता है। तो कल को मैं बोलूँ कि आप आईआईटी में कानपुर में एक लैब में काम कर रहा हूँ, तो आपका जो इंस्टीट्यूट है या आप एक प्राइवेट कंपनी में काम कर रहे हो, जैसे बायोकॉन में काम कर रहा हूँ, तो आपका जो इंस्टीट्यूट है वहाँ पे क्या होना चाहिए, इंस्टीट्यूशनल बायोसेफ्टी कमेटी बननी चाहिए, वो आपकी कंपनी के लोग होंगे। वो जो है established in GMO research institutions, ये जो है ऑब्वियसली आरसीजीएम के साथ कोऑर्डिनेट करेगा। मैंने आपको बोला ना कि रिसर्च वगैरह का ऑनगोइंग का रिव्यू कौन करता है, ये तो बताया था यहाँ पे, दिखा दूं। आरसीजीएम क्या करता है, regulating monitoring biosafety issues in ongoing research project. और जो रिसर्च प्रोजेक्ट जिस इंस्टीट्यूशन में हो रहे हैं वहां पे क्या होगा, इंस्टीट्यूशनल बायोसेफ्टी कमेटी। समझ गए इस बात को? तो ये छह चीजें होती है ना, हो गया क्लियर। नेक्स्ट और जो है ईपीए एक्ट 1986 के अंदर ही रूल्स आए थे, ओजोन डिप्लेटिंग सब्सटेंसेस पे रूल्स आए थे। ये रूल आए थे 2000 में अटल बिहारी वाजपेयी के टाइम पे। ये क्या करते हैं, आपका फेजिंग आउट जो हो रहा है ओजोन डिप्लेटिंग सब्सटेंसेस का, उसको देखते हैं। तो अभी जो मैंने आपको बताया था एक particular H C F C one forty one something का जो हमने फेज आउट कर दिया, तो वो ओजोन डिप्लेटिंग सब्सटेंसेस रूल के अंदर ही किया है, और वो रूल किसके अंदर आए हैं, ईपीए के 1986 के ही अंदर आए हैं। अब मजेदार बात देखिए, आप जानते हैं national Ganga river basin authority, ये 2009 में बना था, यूपीए बनाकर आई थी। क्या बनाकर आई थी? NGRBA, national Ganga river basin authority. इसका मेन फोकस क्या होता है, गंगा और गंगा के ट्रिब्यूटरी जो बेसिन बनाती हैं उस बेसिन पे फोकस करना होता है, ताकि गंगा की क्लीनिंग हो, सस्टेनेबल हो, गंगा बहती रहे, अविरल गंगा रहे। तो ये जो एनजीआरबीए बनाया गया था 2009 में, ये भी जो है ईपीए एक्ट के अंदर ही बनाया गया था। और जब बनाया गया था तो उन्होंने गंगा को क्या बोला, गंगा जो है नेशनल रिवर है हमारी। ये भी जान लीजिए नेशनल रिवर है आपके, डिक्लेयर्ड है इस एक्ट के थ्रू, गंगा है।
अब यहाँ पे मैं बताना चाहूँ, अच्छा आगे बताऊँ या अभी बता देता हूँ, एक बार दिमाग में बैठा लो कि national Ganga river basin authority जो है 2009 को, उसको मोदी गवर्नमेंट ने चेंज कर दिया, उसको रिप्लेस कर दिया किसी और चीज़ से, वो मैं आपको बताऊंगा आगे। लेकिन पहले आप national Ganga river basin authority का देख लो स्ट्रक्चर क्या है, ये करती क्या है, financing, planning, implementing, monitoring and coordinating authority है गंगा रिवर बेसिन के लिए। गंगा रिवर के बेसिन पे, रिवर के बेसिन पे फोकस है इसका, है ना। और इसको स्टैब्लिश किया गया था ministry of environment forest and climate change. इतना समझ के देखिए, एनजीआरबीए को ईपीए एक्ट के थ्रू बनाया गया, कब? यूपीए के टाइम पे 2009 में। इसका काम है financing, planning, implementing, monitoring and coordinating authority है गंगा रिवर बेसिन के, मतलब रिस्ट्रक्चरिंग के लिए, रिस्ट्रक्चरिंग तो मतलब डेवलपमेंट के लिए, पॉल्यूशन रिमूवल के लिए, ताकि गंगा जो है बहती रहे और क्लीन रहे। ये था उस टाइम पे जब बना था 2009 में, तो मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट के अंदर था। बाद में जब मोदी गवर्नमेंट गवर्नमेंट आई तो उन्होंने क्या किया, इसको मिनिस्ट्री ऑफ वाटर रिसोर्सेज के अंदर डाल दिया 2014 में। मिनिस्ट्री ऑफ वाटर रिसोर्सेज के अंदर जो डाल दिया, और उसका पूरा नाम क्या है मिनिस्ट्री ऑफ वाटर रिसोर्सेज का? Ministry of water resources, river development and Ganga rejuvenation. अब यहाँ भी कुछ हुआ है, वो भी आगे चीज़ बताऊंगा। इस मिनिस्ट्री को अब मर्ज कर दिया गया कहीं और। तो अभी तक ये समझ लीजिए कि एनजीआरबीए बनी 2009 में ministry of environment forest and climate change के अंदर, 2014 में उसको डाल दिया गया मिनिस्ट्री ऑफ वाटर रिसोर्सेज के अंदर। अब इसके स्ट्रक्चर पढ़ते हैं क्या होता है। देखिए इसका चेयरमैन बहुत इंपॉर्टेंट है, प्राइम मिनिस्टर चेयरमैन होते हैं एनजीआरबीए के, प्राइम मिनिस्टर होते हैं मोदी जी। अदर मेंबर्स कौन होते हैं, देखिए ऐसे बहुत उसमें मेंबर होते हैं, ठीक है। 14 गवर्नमेंट साइड से होते हैं, 9 होते हैं एनजीओ साइड से, टोटल 23 मेंबर्स होते हैं। तो अदर जो मेंबर उसमें कई तो कैबिनेट मिनिस्टर्स होते हैं, जानने की जरूरत नहीं है। लेकिन जिस जिस स्टेट से गंगा फ्लो होगी उन सारे के सीएम भी इसके मेंबर होते हैं, ये याद रखना है, यूपीएससी ने पूछा था एक बार। इसकी फर्स्ट मीटिंग ऑब्वियसली 2009 में बना था तो उसी टाइम पे कराई गई थी। अब बता रहा हूं कि एक मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति बनी 2019 में, मोदी जी बनाए, अभी पिछले साल की बात है, मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति बनी। मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति में दो मिनिस्ट्री को मर्ज कर दिया गया, ministry of water resources, river development and Ganga rejuvenation एक अकेली मिनिस्ट्री, और दूसरा ministry of drinking water and sanitation जो है वो भी जो है मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति के अंदर मर्ज की हुई है। तो मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति जो है कैसे बनाएगी 2019 में? Ministry of water resources, river development and Ganga rejuvenation, और साथ ही साथ किसको मिला दिया गया? Ministry of drinking water and sanitation. तो अब आप बताओ कि एनजीआरबीए किसके अंदर आएगा? मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति के अंदर आएगा, ठीक है। लेकिन मजेदार बात क्या हुई, अक्टूबर 2016 में मोदी गवर्नमेंट ने पहले तो उन्होंने ministry of forest and climate change उसको भेजा मिनिस्ट्री ऑफ वाटर रिसोर्सेज के अंदर, लेकिन 2016 में क्या किया मोदी गवर्नमेंट ने, एनजीआरबीए को बोला कि रिप्लेस करके अब हम नेशनल गंगा काउंसिल बनाएंगे। स्ट्रक्चर बिल्कुल सेम है, चेयरमैन वही प्राइम मिनिस्टर ही हैं, लेकिन एनजीआरबीए को रिस्ट्रक्चर कर दिया और अब बोला कि वो नेशनल गंगा काउंसिल हो गई आज से। National council for rejuvenation protection and management of river Ganga इसको बोलते हैं, या फिर आपको नेशनल गंगा काउंसिल भी बोल दो शॉर्ट में। इसकी फर्स्ट मीटिंग जो है अभी रिसेंटली हुई है, 2016 में बना था। फर्स्ट मीटिंग कहाँ हुई पता है? न्यूज़ में, इसलिए इसलिए मैं आपको बताना चाह रहा था, कानपुर यूपी में हुई थी फर्स्ट मीटिंग, दिसंबर 2019 की न्यूज़ है।
ये जो है नेशनल गंगा काउंसिल, अब से हम नेशनल गंगा काउंसिल पढ़ेंगे, एनजीआरबी भूल जाओ। नेशनल गंगा काउंसिल का जो इंप्लीमेंटेशन विंग है उसी को बोलते हैं national mission for clean Ganga, ठीक है। और उसी का प्रोग्राम है नमामि गंगे, जो कि एक फ्लैगशिप प्रोग्राम है। 2015 से 2020 का पीरियड है। बोल रहे हैं कि जितना फंडिंग दिया तो खर्च नहीं हुआ, तो प्रोबेबली 20 से एक्सटेंड करेंगे। लेकिन आप समझ गए ना नेशनल गंगा काउंसिल कैसे बना। मोदी गवर्नमेंट ने 2016 में नेशनल गंगा काउंसिल बनाया एनजीआरबीए को रिप्लेस करके। जो नेशनल गंगा काउंसिल है उसका इंप्लीमेंटेशन का जो विंग है, जो एग्जीक्यूटिव विंग है, उसको बोलते हैं national mission for clean Ganga. अब से हम इसको एनएमसीजी बोलेंगे। और उसी एनएमसीजी का प्लान है 2015 से 20 में, मतलब 15 से 20 का क्या मतलब है, जब एनजीआरबी थे तभी से शुरू हो गया था नमामि गंगे। तो नमामि गंगे फ्लैगशिप प्रोग्राम है जिसमें कि सेंट्रल गवर्नमेंट, यूनियन और स्टेट गवर्नमेंट और डिस्ट्रिक्ट लेवल के सारी बॉडीज, पंचायती वगैरह सारे इन्वॉल्व होते हैं और उनका काम होता है देखना कि गंगा सैनिटाइज्ड रहे, एफ्लुएंट कम है और गंगा बहती रहे। तो नमामि गंगा 2015 से 20 का जो फ्लैगशिप प्रोग्राम है, खर्च पूरा नहीं हुआ फंड का, तो प्रोबेबली ये 20 के बाद एक्सटेंड करेंगे इसको, देखने की बात है। National mission for clean Ganga जो है, जो कब से आई, 2011 में आई। और इसको 2011 में क्या किया गया, रजिस्टर्ड सोसाइटी बनाई गई। इंडिया में कोई भी आप रजिस्टर्ड सोसाइटी, सोसाइटी बनाते हो तो एक एक्ट से बनाते हो, उस एक्ट का नाम है registered societies act something 1860। National mission for clean Ganga जो है उसके दो टू टीयर का स्ट्रक्चर है, एक होता है गवर्निंग काउंसिल और एक होता है एग्जीक्यूटिव कमेटी। देख रहे हो, इंप्लीमेंटेशन विंग है ऐसे तो एनएमसीजी, लेकिन इंप्लीमेंटेशन विंग के अंदर भी एक है गवर्निंग काउंसिल, दूसरा है एग्जीक्यूटिव कमेटी। इन दोनों के हेड जो होते हैं डायरेक्टर जनरल ऑफ एनएमसीजी ही होते हैं। एनएमसीजी का जो डायरेक्टर जनरल है, दोनों जो इसके टीयर वन टीयर टू के स्ट्रक्चर है, गवर्निंग काउंसिल और एग्जीक्यूटिव कमेटी, दोनों के चेयरमैन जो होते हैं डायरेक्टर जनरल ऑफ एनएमसीजी ही होते हैं। स्टेट लेवल पे क्या स्ट्रक्चर है, स्टेट गंगा कमेटी होती है स्टेट गवर्नमेंट के बाद पास, वो उसकी इंप्लीमेंटेशन एजेंसी है। वो क्या करती है, state programme management group, sorry state level पे होती है, मतलब ऊपर जो हुआ था ना नेशनल गंगा काउंसिल, उसके पैरेलल स्टेट लेवल पे है स्टेट गंगा कमेटी, और उनका जो इंप्लीमेंटिंग एजेंसी है वो क्या है, स्टेट प्रोग्राम मैनेजमेंट ग्रुप। और नेशनल गंगा काउंसिल का क्या है इंप्लीमेंटिंग एजेंसी, एनएमसीजी। और स्टेट गंगा कमेटी का क्या है implementing agency, state programme management group. District level पे क्या होता है, डिस्ट्रिक्ट गंगा कमेटी, वही आईएएस वगैरह चलाएंगे उसको। अब नेक्स्ट चले आइए, एक होती है चीज एनवायरमेंट इंपैक्ट असेसमेंट, ये यहाँ डिटेल में नहीं पढ़ाऊंगा, मेंस का टॉपिक है तो, और या बाद में कवर करूंगा जब आएगा जरूरत, तो प्रोबेबली एनवायरमेंट वगैरह में आगे जरूरत आ सकती है। तो एनवायरमेंट इंपैक्ट असेसमेंट जो होती है, इसको ई आई ए शॉर्ट में आपसे बोलेंगे, ये 1994 में आई थी नोटिफिकेशन के थ्रू, और इसको भी किया गया था नोटिफाई एनवायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट 1986 के अंदर। देख रहे हैं अभी तक उसी का स्टोरी चल रही है। इसका काम क्या होता है, ये कोई भी इंडस्ट्री बनने के पहले उसको एंटिसिपेट करती है कि पॉल्यूशन कितना होगा, एनवायरमेंट पे कितना इंपैक्ट पड़ेगा, उसी के हिसाब से उसको एनवायरमेंट क्लियरेंस देगी या नहीं देगी। टूल टू एंटिसिपेट, इसमें रूल रेगुलेशन बहुत सारे बनाए हुए हैं, उसको आपको फॉलो करना पड़ेगा। Tool to anticipate likely environmental impacts, क्या क्या इंपैक्ट हो सकता है that can arise out of proposed developmental activities and also suggest mitigation measures and strategies भी बताती है कि चलो ठीक है बना लो फैक्ट्री, लेकिन कुछ ये मिटिगेशन मेजर्स ले लो, कुछ स्ट्रैटेजी ले लो, और अगर बहुत खतरा होगा तो आपको क्लियरेंस नहीं मिलेगी।
अब ये मैंडेटरी कर दिया गया, ऑलमोस्ट थर्टी कैटेगरी के प्रोजेक्ट्स ऐसे हैं जिनको कि एनवायरमेंटल क्लियरेंस लेना पड़ता है, वो तभी मिलेगा जब आप ई आई ए के सारे जो रिक्वायरमेंट्स है फुलफिल करोगे। नेक्स्ट चलिए, एक छोटी सी बॉडी है environmental, environment pollution control authority, EPCA। आपने सुना होगा दिल्ली में ग्रेडेड रिस्पांस एक्शन प्लान, जब भी पॉल्यूशन ज़्यादा बढ़ जाता हो तो ब्रिक फैक्ट्री बंद कर देते हैं, बदरपुर की फैक्ट्री बंद कर देते हैं, तो ये सब कौन करवाता है? ईपीएससी ही करवाता है। हुआ क्या था, दिल्ली में पॉल्यूशन बहुत ज़्यादा था तो 1998 में सुप्रीम कोर्ट ने गवर्नमेंट को फटकार लगाई और बोला कि आप एक body particularly national capital region के लिए बना दो ना, एनसीआर के लिए एक बॉडी बना दो जहां पे जब भी एयर पॉल्यूशन ज़्यादा हो जाए तो उसको देखेगी। तो सुप्रीम कोर्ट मैंडेटेड बॉडी है to take measures to handle NCR air pollution. 1998 में इसको नोटिफाई किया गया था, लेकिन जो नोटिफाई किया गया था एनवायरमेंट पॉल्यूशन कंट्रोल अथॉरिटी को, एनवायरमेंट पॉल्यूशन कंट्रोल अथॉरिटी जो नोटिफाई किया गया था सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर पे 1998 में, वो ईपीए एक्ट 1986 के अंदर ही नोटिफाई किया गया था। यही इन्फोर्स करता है आपका graded response action plan GRAP NCR में। इसके साथ ये लेक्चर फिनिश हो गया। अब मैं आगे आपको जो है लॉ हो गए तो अब मैं आपको पॉल्यूशन पढ़ाऊंगा आगे आराम से। अगर आपको लेक्चर लगा कि उपयोगी है, मैंने आपको स्टैटिक कवर कर दिया तो आपको शंकर में टॉपिक देखने की जरूरत नहीं है। आगे मैं क्या करूंगा, जैसे जैसे लेक्चर बढ़ाता जाऊंगा बायोडाइवर्सिटी से रिलेटेड भी सारा लॉ पढ़ा दूंगा, तो आपको शंकर पलटने की जरूरत नहीं पड़ेगी दोबारा, या कोई भी नेक्स्ट आई की कोई भी बुक नहीं पढ़नी पड़ेगी। पहले भी मैंने क्लाइमेट चेंज वाला तो आपको सारा पढ़ा ही दिया है ना। देखिए ये लिखा हुआ है enforces graded response action plan in NCR. तो ये हो गया फिनिश हमारा। अब मैं क्या करूंगा, जो आपको बताया, आपको प्लान तो बता ही दिया, और स्टैटिक में आप काम करिए, आप शंकर नहीं पढ़ेंगे, ठीक है, शंकर नहीं पढ़ेंगे, मेरे पे थोड़ा भरोसा रखिए, आपका कवर हो रहा है, आपको जो नोट्स मिल रहे हैं ये Shankar, P M F I A S सबसे ज्ञान लेके विकीपीडिया से लेके बताया हुआ, आपको हिस्ट्री कहीं नहीं मिलेगी वो इंदिरा गांधी वाली, क्या हुआ था कैसे हुआ था और नैरोबी में क्यों है हेडक्वार्टर, ये चीज़ें अब आप समझ जाते हैं ना, आपको चीज़ें याद रहती हैं, आप हिस्ट्री देखिए हमेशा। तो ये हो गया। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जो है बेल आइकन ज़रूर दबाएं। और बाकी मैंने बार बार बोल दे रहा हूँ, शंकर पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, सारी चीज़ें कवर हो रही हैं, जो भी इंपॉर्टेंट लगेगा मैं आपको साथ ही साथ कवर कराता जाऊँगा। मैंने पहले इंट्रोडक्शन में आपको एक चीज़ बोल दी थी कि मैं आपका स्टैटिक कवर करा दूंगा एनवायरनमेंट का, और same goes for economics also, आपकी स्टैटिक जो है कवर हो रही है, कोई बुक पढ़ने की जरूरत नहीं है। आप खाली एक चीज़ देख लो, आप हिस्ट्री पढ़ लो, polity पढ़ लो, दैट्स इट। आप polity में किसी ने पावर पॉइंट बना दिया, मेरा कंटेंट मेकर कोई मिल गया तो वो भी देखने की जरूरत नहीं है, दैट्स इट। लगे रहिए चैनल पे, देखते रहिए हमें, सुनते रहिए हमें। Tata, bye bye, take care, bye bye.